नमस्का और दोस्तों स्वागत है आपका अपनी यूट्यूब चनल टागेट सीरील चर्शिस में आज है 17 जुलाई और मदप्रदीश के डेली करेंट अफर में आज हम 12 जुलाई से लेकर 17 जुलाई तक जितने भी सकूल'm अभ्यान 2023 का प्याँ जाएगा तो यह साजापूर्ड श्टीक करहेंगे और राजर स्टरी करीकरम साजापूर जिले के गुलाना में नवननिर्मिक सी म राज विद्याले में आयो जीत होगा मुक्यमंद्री स्री सिवराशी चवान जी गुलाना में 22 करोड रुपए की लागत से बन कर तयार हुए हमारे मद्दप्रदेश के पहले CM Rise स्कूल भवन का लोकारपन भी करेंगे और स्कूल चले हम अभियान को जन आंदोलों में बदलने के लिए 17 से 19 जुलाई तक हमारे मद्दप्रदेश की समस्त सास्की सालाओं में जन समुदाय की सहभागिता में बविष्य से बेट कारे करम भी होंगे कोशन है हमारा हाले में किस अभ्यारन में इस्तित खातियार गीर को रामसर साइट घूशित करने का प्रस्ताव भीजा जाएगा तो जो खातियार गीर है यह किस अभ्यारन में इस्तित है चंबल अभ्यारन में तो इसका आंसर जागा option number B ठीक है चंबल अभ्यारन देखिए बात करें सबूस्तित में अám कितनी रामसर साइट है चार रामसर साइट है कौंकौन सी एक तो बोज वेटलेंड 20 लिन कहां पर है तो यह वोपाल में है एक है यस्वंति सांगर और सीरफूर तालाप ठीक है जबन सागर और सीरफूर साक्ष सागर जिलन तो अभी हमारे मद्दर देश में कितनी रामसर साइट है चार रामसर साइट है दो इंदार एक बोपाल में है और सियूपूर डूस्टीक में है और अभी हाल मी धावरे गीर जो की चंबल अभ्यारन है इसको भी रामसर श्रेट गोशित करने के लिए प्रस्ताव भीजा जाएगा बात करें चंबल अभ्यारन की तो चंबल अभ्यारन हमारे मद्रदेश के किस डिस्टीक में है मूरेन डिस्टीक में है और इसकी स्थापन कप की गी थी तो यह कौन सा है नौरादेही अभ्यारन है इसकी स्थापना 1975 में की गी थी और हमारे मद्रप्रदीश का सबसे चोटा अभ्यारन कौन सा है तो रालामंडल अभ्यारन है ठीक है हमारे मद्रप्रदीश का सबसे चोटा अभ्यारन रालामंडल तो राता पानी अभ्यारन हमारे मध्यद्प्रदेश के किस district में है गते हैं ताइगर प्रोजेक्ट में चेट लिगा। तो काना राष्टी उद्यान जोके हमारे मधिद्प्रदेश का सब यह भी हमारे मद्धप्रदेश के अच्छे राष्ट्रु जाना जो कि प्रोजेक्ट टाइगर में सामिल है तो देखिए हमारे मद्धप्रदेश के पर्यावरन मंतरी स्री हर्दीप सिंजर डंगी की अध्यक्सता में पर्यावरन परिसर में हुए राजजी वैटलेंड प्रा माधव राष्ट्य उध्यान में इस्तित शिवपूर डिस्टीक के साख्य सागर को पिछले वर्स केंदर सासन से रामसर शाइट का दरजा मिला है और एक कौन सी है भोज वैटलेंड है जो कि बोपाल में है और हस्री हर्दीप सिंग ने मद्धप्रदीश राज्य वैटलें कि साफ्य की जाएगी तो यह हमारे म्द्प्रदीश में स्थापित की घंई तो आंसर और मध्प्रदीश होग ऑप्सन Wars देश की पहली कि इस पोप्स अकैडप कुले एले ओर अदर ठेल की बात करें ओղाई इतलेटिक्स एकेडेमि का मुख्याले कहां पर है तो athletics academy का मुख्यालया है ब素श्य में इसकी स्थापना कप का ती ती görünet दीजुन सब्हये की तीरफी टीरंदाजी जबर्फ में इसकी स्थापना तीराइंगर का सब्सक्राइर। बोपाल में है इसकी स्थापना 2007 में की गई थी और इसकी स्थापना 2006 में की थी और पूरूस होके बोपाल में है इसकी स्थापना 2007 में की गई थी और मलकम अकाडमी की स्थापना प्रिश्था में में इसका मुख्यालय और इसकी गई और इसकी स्थापना 2016 में इसको स्थाना अंतरित कर दिया था तो दिखी खेलें युवा कल्यान मंतरी श्रीमति यसोद्र राजे सिंद्या ने मदप्रदेश में देश की पहली इस्पोर्ट्स एकडमिक इस्थापना की घोसना किये इसके लिए 23 जुलाई से 27 अगस्त तक मदप्रदेश राजे जूनियर E-Sports Championship के माध्यम से टैलेंट सर्च किया जाएगा और मदप्रदेश में दो ऐसे खेलों को आगे बढ़ाने का निरने लिया गया है जो आगामी ओलंपिक और एसियन गेम्स में सामिल है मदप्रदेश में ब्रेक डांस और E-Sports Academy देश में पहली ऐसी एकेडमी होगी जो युवाओं को पारंपरी खेलों के अतिरिक इन खेलों में भी अपने होनर को निखाने का मौगा देगी मदप्रदेश में टीवी मुक्त राज्य के लक्ष को किस वर्स तक प्राप्त किया जाएगा तो यह 2024 तक लक्ष रखा गया है हमारे मदप्रदेश में मदप्रदेश को टीवी मुक्त बनाने के लिए तो इसका आंसर जाएगा option number B ठीक है 2024 और देश की बात करें हम तो देश तक मदप्रदेश को टीवी मुक्त कब तक बनाया जाएगा तो यह 2024 तक हमारे देश ने कभ तक मुक्त रखा गया दो के बैसिलस की खोच करने वाले डॉक्टर रॉबर्ट कोच के जर्मदीवस पर 24 मार्च को मनाया जाता है और 6 रोग माइको बैक्टिरियम ट्यूबर क्लोसिस की वज़ा से होने वाली एक संक्रामग विमारी है जो संक्रमित लोगों के खासने छीकने वद थूकने से फैलता है टीवी रोग मानव सरीर के फैपड़े अंग को मुख्य रूप से प्रभावित करता है और भारत ने 2025 तक की पूरी तरह से टीवी को खत्म करने का लक्ष रखा है जबकि वैस्टिक लक्ष 2030 है और देखिए वर्ल्टीपी टे 2023 की थिम देखे तो 2023 की थिम क्या है यस दूस्तों यहाँ पर मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा हमारे देश में टीवी को खत्म करने के लिए बहुत टाइम से एक प्रोग्राम चला जा रहा था उसका नाम क्या था आर एंड टी सी पी ठीक है इसकी फुल फर्म क्या होती है रिवाइज नेशनल टेवी कंट् और देखें यहाँ पर एक कोशन काफी बार पूछा जा चुका है एक्साम में कि टीवी के ट्रीटमेंट के लिए कौन सा प्रोग्राम चला जाता है इसकी फुल फर्म क्यों होती है डारेक्ट ली आवजर्व ट्रीटमेंट सॉर्ट अवे यहाँ पर एक चीज और याद आप 19 लाग केसे से टीवी के हमारे देश में स्वास्ता आयुक्त डॉक्टर सुदामा खळे ने कहा है कि मद्यप्रदेश में समन्वीत प्रयास से दोजार चौबीस तक टीवी मुक्त राज़ बनाने के लक्ष को प्राप्त करेंगे डॉक्टर खालेक्षै नियंतरन कानिक में ट्रेनिंग ऑफ ट्रेनर्स के उद्गाटन सत्र को संबोदित कर रहे थे तेवी मुक्त मद्यप्रदेश बनाने तेवी हारेगा देश जीते अभ्यान भी चलाया गया था नाइस को सने हमारा हाले में किस राज़ी सरकार के द्वारा चमता निर्मान निती 2023 को मंजूरी प्रदान की गई है तो यह हमारी मद्यप्रदेश सरकार के द्वारा मद्यप्रदेश चमता निर्मान निती 2023 को मंजूरी प्रदान की गई है ठीक है तो इसका आंसर कर जाएग इस निती में हमारे मद्धपदेश के समस्त सास्की सेवकों जिन में समविधा करमी भी सामिल है इनके संपूर्ण चमता निर्मान के लिए प्रसिक्षन और अनिगतिवीदिया की जाएगी जिससे सास्की सेवक गुनवत्तपूर्ण नागरीक सिवा प्रदान करने के लिए पुख्यमंत्री की अध्यक्स्ता में राज्य प्रसीक्षन परिशत गठित होगी जिसमें मंत्रिगन और वरिष्ट अधिकारी होगे नवीन इंति में राज्य के बजट में मिसन कर्मयोगी नाम से एक नवीन मद बनाया जाएगा जिससे प्रतेक सास के विभाग को उसके वेत देश की राश्पती श्रीमाती द्रौपती मुर्मू ने किया है तो इसका आंसर का जाएगा ऑप्सन नमबर ए ठीक है द्रौपती मुर्मू अभी गवालियर के दौरे पर है और यहां पर इन्होंने अटल भीहरी वाच्पी भारती सुचना प्रद्यूगी की एबं प्रब संस्तान गॉलियर के चत्तुर्द दिक्सान समारों का सुबारं किया समारों में राश्पती श्रीमाती द्रौपती मुर्मू ने परमानू उर्जा आयो के पूर्व चेयर्मेन पद्म विभूसन डॉक्टर अल काकोड़कर को डॉक्टर आफ साइंस की मानत उभाती से समानी समाच के लिए इसमें संक्या कितनी होगी तो इसमें संक्या चार होगी जिसमें से एक जो है वो अध्यक्च होगा अध्यक्ष को मंत्री का दर्जा दिया जाएगा और भगवान मीनेश की जहनती पर एचित अवकास भी होगा दोस्तों कल का हमारा कोशन था भारती राश्टी ध्वच को कब अपनाया गया था तो यह 22 जुलाई सविधान्वा के द्वारा राश्टी ध्वच को अपनाया गया था और भारती राश्टी ध्वच की चोडाई और लंबाई का अनुपात दो अनुपात रहस्तिष त C होता है दोस्तों केसरी रंग होता है बीच में सपेद रंग होता है और नीचे हरा रंग होता है और यह 15 अगस्त 1940 को भारत के प्रभूत्व का आधिकारिक द्वच बन गया और पधानमंत्री स्वतंतरता दिवस पर लाल के लिए से राष्ट्री ध्वच फराते हैं पिंगली वनकईया को भारती राष्ट्री ध्वच का अभी कल माना जाता है दोस्तों आज के लिए आपका कोशन है यह भी कोशन बहुत बार पूचा गया है गदर आंदोलन या पाल्टी का मुख्याले कहां था ठीके गदर पाल्टी का मु वीजेस होते हैं तो इसमें आभी पार्टिस्पेट कर सकते हो टेलिग्राम चैनल के लिंक आपको मारी वीडियो का डिक्सिन बॉक्स में बिल जाएगी लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरू करेगा अगर आपी सेनल पर नहीं हो तो सिस्क्राइब भी कर थैंक यू सो मच पर वाचिंग इस वीडियो